दोस्तों नमस्कार, मैं Advocate yogander singh. आज मैं आपको property पर कब्जे हो जाने की स्थिति में हमें क्या करना चाहिए उस बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। अगर आपकी property किसी ऐसी जगह पर है जैसे कोई जीपीए वाली लैंड है या कोई ऐसी property है जो लाल डोरा एक्सटेंशन में है या कोई इस तरह है जहाँ पर कि पूरे गवर्नमेंट लॉज वगैरह जो सेल डीड वहाँ पर नहीं है और जीपीए से खरीद फरीद फरोख्त हुई है उस जगह पे, तो आप उस स्थिति में क्या करें। सबसे पहले आप अपने पेपर्स चेक करें, क्या आपको जिसने बेचा है उसके पूरे मिनिमम फिफ्टीन ईयर्स की चेन है आपके पास या नहीं है। दूसरा, नाम, एड्रेस और खसरा नंबर उस पेपर्स में जो आपकी GPA, will, agreement to sell, receipt, इन सब में क्या आपके नाम, परचेज़र और सेलर दोनों के नाम ठीक से लिखे हैं। हो सके तो उनके आधार कार्ड कॉपी, उनका एक एग्रीमेंट भी ले लें कि भाई ये property बेची जा रही है, क्योंकि सेल डीड यहाँ एप्लीकेबल नहीं है तो इसलिए जीपीए के थ्रू हम ये property बेच रहे हैं और या ली जा रही है। इसके बाद दूसरा स्टेप आ जाता है, आप जल्दी से जल्दी एक complaint बना के थाने में, नियरेस्ट थाना जो उस जगह का थाना है उसमें आप complaint लगाएं और उन लोगों के नाम देते हुए उसमें बताएं कि इन लोगों की कुछ लोगों ने हमारी property पे कब्जा किया है या वो अपना इसको बता रहे हैं, और जबकि आपने ये property जिस भी व्यक्ति से ली है उसका नाम देते हुए कि हमने इस साल में उससे पहले ही ख़रीदी थी और ये कहीं कोई नकली पेपर्स लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। ये आप देते हुए और ये लिखें, उसमें प्रार्थना करें कि मेरी property को मुक्त कराया जाए क्योंकि ये लोग शरारती तत्व हैं, उन्होंने फेक Documents बना लिए हैं जिसके आधार पर ये यहाँ पर आ, मुझे हैरेसमेंट कर रहे हैं। सेकंड स्टेप आ जाता है कि अगर वो मान जाते हैं police थाने में, उनको police कह देती है, समझा देती है और पेपर्स चेक करके बता देती है कि ठीक है आप लोगों के पेपर असली है और इनके नकली हैं, तो ठीक है। लेकिन अगर वो मामला ऐसे नहीं सुलझता है, क्योंकि वो भी ओरिजिनल टाइप ही पेपर लेकर आ जाते हैं सामने, आप देखेंगे कि वो इतने होशियारी से उसका डुप्लीकेट बनाते हैं कि कई बार वो ओरिजिनल और नकली में फ़र्क करना मुश्किल हो जाता है। इन that case आप उसके जल्दी से जल्दी आप एक नोटिस दें, उसमें पंद्रह दिन का उन्हें समय दें कि वो या तो इस प्लॉट को खाली कर दें, अन्यथा आप ट्रेसपासिंग और चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ सेक्शन IPC और चौंतीस मिलजुल कर अपराध करने का, ये सारे सेक्शंस के अंतर्गत आप एक नोटिस भेजें कि हम इस पर कार्रवाई कोर्ट में शुरू करने वाले हैं। अगर वो कंस्ट्रक्शन करने लगें तो आप उसमें स्टे के लिए एप्लीकेशन, स्टे के लिए कोर्ट में एप्लीकेशन लगा सकते हैं उनकी कंस्ट्रक्शन रोकने के लिए उस दौरान। और अगर कंस्ट्रक्शन नहीं भी हुई है तो आप सीधा एक complaint कोर्ट में लगा सकते हैं कि हमारे property पे कब्जा करने की नीयत से ये लोग दाखिल हुए हैं और इस तरह से हमें तंग कर रहे हैं। complaint करने के बावजूद police को इन्होंने अपना हमारी जगह को ये नहीं छोड़ रहे हैं और हमारा काफ़ी नुकसान भी कर रहे हैं। अगर वो आपका कुछ डिस्ट्रॉय भी करते हैं property, वो भी आप मेंशन करें कि इन्होंने हमारी property या कमरा भी तोड़ा है, मेरी हमारी दीवार भी, बाउंड्री वॉल भी तोड़ी है जो कि कब्जे में होती है, जनरली ये होती है, लेकिन अगर कोई नहीं भी है तो आप उसका बता सकते हैं कि साहब ये property हमारी इस साल में हमने ख़रीदी थी और उसमें कई पहलू हैं। अगर उस साल में आपने उसकी नींव भरी थी तो नींव में आपको फोरेंसिक फोरेंसिक जो जो साइंस है वो भी आपकी हेल्प करेगी, वो पुराने टाइम को, पुराने टाइम के सबूतों के का आपको फ़ायदा देने के लिए। तो आप ये सारी बातें अपने उस कोर्ट में बता सकते हैं और ये सोचें कि ठीक है अब इस केस को हमें लड़ना ही है, सिविल मैटर में जाता है केस, लेकिन अगर वो इसके अलावा कोई और धमकी देते हैं तो आप उसका क्रिमिनल केस में भी उनको आप फाइल कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये जो मेरे द्वारा बताया गया है कि कब्जा होने की स्थिति में आप क्या करें, ये समझ आ गया होगा। फिर भी अगर कोई ऐसी बात है जो मैं आपको प्रॉपरली नहीं समझा पाया हूँ तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में इस बारे में पूछ सकते हैं, मेरे फ़ोन नंबर पर भी मुझसे बात कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप ये बात समझ गए हैं पूरी तरह से तो मेरे चैनल को आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, और कोई भी जानकारी आप लेना चाहें तो मुझसे आप कोर्ट में भी और कैसे भी आप मुझसे मिल सकते हैं। Thank you, take care, good bye.